हेलो बच्चों, आज हम एक पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करेंगे और यह जो है पाठ आपका इसमें Lhasa ki aur इसका एक पद्यांश है। यह शुरू होता है, वह नेपाल से तिब्बत जाने का मुख्य रास्ता है। फ्री कालिम्पोंग का रास्ता जब नहीं खुला था तो नेपाल ही हिंदुस्तान की सभी चीज़ें इसी रास्ते से जाया करती थी। इस पद्यांश का आज हम सप्रसंग व्याख्या इस वीडियो में कर रहे हैं। अगर आपके इस पद्यांश से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। प्रसंग में हम इस प्रकार से लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश Hindi की पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग एक में संकलित Lhasa ki aur शीर्षक यात्रा वृत्त से लिया गया है। इस यात्रा वृत्त के लेखक श्री राहुल सांकृत्यायन हैं और इस पाठ में लेखक ने उनकी तिब्बत की राजधानी Lhasa की यात्रा का वर्णन किया है और यह यात्रा उन्होंने 1930 में की थी। इन पंक्तियों में लेखक ने उनके रास्ते में आने वाली सभी कठिनाइयों का वर्णन किया है। यह इस पद्यांश का प्रसंग है। उसके बाद हम व्याख्या करेंगे। व्याख्या में हम लगभग आठ या दस लाइनों में किसी भी पद्यांश की व्याख्या करते हैं जो उसमें लेखक के द्वारा बताया गया है। तो यहाँ पर हम इस पद्यांश की व्याख्या कैसे लिखेंगे? हम व्याख्या को भाव ग्रहण भी कह देते हैं, तो दोनों तरह से हम इसे बता सकते हैं, चाहे तो इसे भाव ग्रहण कह लीजिए या व्याख्या कह लीजिए। तो लेखक कहता है कि जब उसने तिब्बत की यात्रा की थी उस समय भारत का प्रत्येक यात्री या व्यापारिक वस्तुएं सभी नेपाल से होकर के तिब्बत जाती थी, यानी कि बीच में नेपाल जरूर आता था। और लेखक भी उसी प्रमुख रास्ते से तिब्बत गया था क्योंकि उस समय फरी कालिम्पोंग का रास्ता नहीं खुला था। नेपाल ही नहीं, भारतवर्ष की वस्तुएं भी इसी मार्ग से तिब्बत ले जाई जाती थी। और यह व्यापार करने का एक ही रास्ता नहीं था, बल्कि यह केवल व्यापार का ही रास्ता नहीं था, सैनिक भी यहाँ से जाते थे। यानी इसे कौन सा रास्ता कहा जाता था? सैनिक रास्ता भी कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? क्योंकि सेना भी इसी मार्ग से होकर के जाती थी, इसलिए स्थान-स्थान पर सेना के ठहरने के लिए चौकियाँ बनाई गई थी।
चौकियाँ किसे कहते हैं? जहाँ पर सैनिक रहते हैं, सेना के जवान जो हैं जहाँ पर रहते हैं उसे चौकियाँ कहा जाता है। चौकियाँ बनाई गई थी और किले भी बनाए गए थे। किला क्या होता है? सेना के ठहरने का बड़ा भवन, वह भी बनाया गया था। और इन किलों में और चौकियों में चीनी सेना रहा करती थी। आजकल बहुत से फौजी मकान गिर चुके थे और दुर्ग के किसी न किसी भाग में किसानों ने अपना घर बना लिया था। यह कब की बात है? जब लेखक ने वहाँ की यात्रा की। और वह भाग आबाद दिखाई देता था जहाँ पर लोग रहने लगे थे, और जो लोग जहाँ लोग नहीं रहते थे जिन भाग में, वह भाग क्या था? गिर चुका था। इसलिए यह स्पष्ट है कि लेखक ने तत्कालीन नेपाल से तिब्बत जाने के मार्ग का यथार्थ चित्र अंकित किया है। अब इसका विशेष लिखना होता है। सप्रसंग व्याख्या में हम तीन भागों में सप्रसंग व्याख्या करते हैं। सबसे पहले होता है प्रसंग, फिर होती है व्याख्या, फिर हम लिखते हैं विशेष। विशेष के अंतर्गत हम क्या लिखेंगे इस पद्यांश में के बारे में, तो यहाँ हम लिखेंगे तत्कालीन तिब्बत जाने वाले मार्ग की दशा और उससे भी पूर्व उस मार्ग पर बनाई गई चीनी सैनिक व्यवस्था की ओर संकेत किया गया है। दूसरा इसका विशेष हम लिखेंगे कि इसमें तथ्य और घटना को आधार बना करके लेखक ने बहुत ही रोचक वर्णन किया है यात्रा का। तीसरा इसकी विशेषता की बात करें तो इसकी भाषा सरल है, सहज है, व्यवहारिक है। इसमें तत्सम शब्दों के साथ उर्दू फारसी शब्दों का सफल प्रयोग किया गया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्रसंग, व्याख्या और विशेष करके हम इसकी किसी भी गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या या भाव ग्रहण का कोई प्रश्न आता है उसे सॉल्व कर सकते हैं। इससे संबंधित प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि प्रश्न है कि पहले तिब्बत जाने के लिए कौन सा रास्ता प्रयोग में लाया जाता था। फिर प्रश्न यह आ जाता है कि इस मार्ग में स्थान स्थान पर क्या बना हुआ है, क्योंकि ये सब क्वेश्चन आपको उसी में मिल जाएंगे, उसी पैराग्राफ में मिलेंगे और उनका क्या प्रयोग होता था। तीसरा प्रश्न है, बाद में भारत से तिब्बत जाने का कौन सा मार्ग खुला था? आप जानते भी हैं जैसा कि इसमें आया है फ्री क्लिंगपोंग। चौथा प्रश्न है, तिब्बत में भिखमंगों की स्थिति कैसी थी? तो इस प्रकार से भाव ग्रहण के क्वेश्चंस आ जाते हैं। इसे आप इस प्रकार से समझ करके कर सकते हैं। Thank you for watching.